कितना ज़रूरी होता है लाइफ में कि आप एनर्जी शिफ्ट कर सकें। सुबह सुबह उठे, किसी से बहस हो गई, किसी से झगड़ा हो गया, कोई बात नहीं बनी, एक्सपेक्टेशन ख़राब हो गई और मूड एकदम ख़राब हो जाता है। अब जो होना था सो हो गया, अब करें क्या, कैसे अपने मूड को शिफ्ट करें कि पूरा दिन बचा हुआ ख़राब ना हो। खुली हवा में जाइए, सबसे पहले fresh air, oxygen is very important for your mind. वहाँ जाकर गहरी सांस लीजिए। इतना ही नहीं, तीस सेकंड का टाइम निकालिए और अपनी आंख बंद कीजिए। आंख बंद कीजिए और उस इंसान को याद कीजिए जो आपको अनकंडीशनली प्यार करता है और जिसे आप अनकंडीशनली प्यार करते हैं। Maybe your child, your parents, your spouse, your girlfriend, your boyfriend, anybody जिससे आप अनकंडीशनली प्यार करते हैं और वो भी करता है। उनकी शक्ल को याद करें और एक ब्यूटीफुल मोमेंट याद करें उनके साथ, anything that brings smile to your face. सिर्फ ट्वेंटी सेकेंड्स आपको उनके बारे में सोचना है और इमीडिएटली आपकी एनर्जी शिफ्ट हो जाएगी, आपका जो खराब मूड था वो ठीक हो जाएगा। See, mind is accumulation of repetitive thoughts. जिस चीज़ को हम बार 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 सोचते हैं वैसा ही दिन चलना शुरू हो जाता है। अपनी एनर्जी शिफ्ट करना आपके हाथ में। हम पता है कैसे हैं, जैसे जैसे कुएं में एक मेंढक गिर जाता है, बार बार कोशिश करता है, बार बार गिरता है, ऊपर फिर नीचे, फिर ऊपर फिर नीचे। माइंड भी ऐसे ही काम करता है, उसको बहुत मज़ा आता है अपने आप को एक पिट में डाल देने में और फिर बड़ी मेहनत लगती है मोटिवेट कर कर खुद को ऊपर लाने में। This is a endless process, this is an endless process and a repetitive process. अगर आपको अपनी एनर्जी को शिफ्ट करना आ जाए तो दिमाग के साथ लड़ाई बंद हो जाती है। पता है, आपको इंस्टेंटली पता चल जाता है कि ये प्रॉब्लम है और ऐसे शिफ्ट करना है। You finally become master of your mind and it's such a beautiful technique. You come closer to your loved one and that's how you really enjoy being closer to your own self, your own mind. Try it out once.